हिमाचल जुआली के रेहन के छत्र में एंजल दिव्यांग वह अनात आश्रम चल रहा है जिसे एक दमपत्ती अलका शर्मा वह निरश शर्मा चला रहे हैं जिसमें यहां संस्थापक अलका शर्मा और निरश शर्मा वह उनकी पूरिजीम की मेहनत और सेवा रंग लाने लगी दिव्यांग आश्रम में एक दिव्यांग बच्चा सक्षम ने आठ महीने बाद आज अपने पैरों पर चलना शुरू कर दिया है आठ महीने पहले यह दिव्यांग बच्चा आश्रम आय था तो वह ना तो चल सकता था और ना ही अपने पैरों पर खड़ा हो सकता था एंज थीक हुए बच्चों के अभवावक काफी खुश हैं और उन्हें रहे हैं दमपत्ती इन आश्रम में अपने खर्चे से 70 दिव्यागं बच्चों की देखबाल कर रहे हैं इस दिव्यांग आश्रम दमपत्ति ने अपने ही घर खोल रखा है जहां पर ये हस्ते हस्ते इन बच्चों की सेवा में लगे हुए हैं जुआली से समधाता दोलच चोहान की रिपॉर्ट कि इते बच्चे के लिए अंदे हो क्या संस्दाजरी पैसे लेंदी ही तो रहे खोलो फ्री आंदा रोटी पानी एक करोले आंदे हो और भी फ्री मैं शक्षम की बुओग शक्षम जे सालैं से आठ महींग पैले में डिवयांग अस्टर अंजल डियांग आश्रमpet मैं जब शक्षम को लेकर आई ती तो वो बिल्कुली चलता नहीं था बोलता नहीं था बैठता नहीं था कोई भी activity नहीं करता रहा आज इसको काफी फर्क है आज तो बहुत चलता भी है बैठता भी है काफी अप्वूमेंट है उसमें आर से आपको पहले से कितना फर्क रता है इसको पहले से काफी फर्क है 80% फर्क है से पहले से है सो में से displacement ने क्शो इस इंजल डियोगाष से अबचा रही है उसकी क्या सहतर रही क्या किछ प्रयास नहीं वहां काफी थे प्रॉप करते हैं उन्हों की यौण बहुत होगे का मैठी आप से कोई चार्ज लिये जाते हैं नहीं कोई चार्ज नहीं उनकी गाड़ी लेकर आती हैं और लेकर छोड़ने भी जाती है ठीका थेंक यू जे बीडी बंक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिज पलेस राजगराना and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise